दोस्तों, आप ये जो घर देख रहे हैं ना, ये Manisha Koirala का farm house है जो Mumbai में है और कितने एरिया में है, कितना बजट लगा और बहुत सारी बातें इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Manisha Koirala जी के बारे में। ये उनका बंगलो है, farm house है जो यहाँ पर देख सकते हैं, एड्रेस वगैरह यहाँ पे दिखा रहा है। तो यहाँ पर Mumbai में आइसलैंड में पड़ता है और यहाँ पे आप तो Manisha Koirala से रूबरू परिचित होंगे ही। तो उन्हीं का farm house है, यहाँ पे अक्सर आया जाया करती हैं और उनका एक तरह से बंगलो टाइप से है, यहाँ पे रहा भी करती हैं कभी कभी। तो यहाँ पे farm house इनका कैसा है, आइए आपको सारा कुछ नज़ारा दिखाएंगे इस वीडियो के माध्यम से। इनकी नेटवर्थ क्या है, बहुत सारी बातें इस वीडियो में हम लोग जानेंगे और सीखेंगे।
हे गाइज, कैसे हैं आप लोग? और आज की इस वीडियो में ना हम लोग चलेंगे और देखेंगे Manisha Koirala जी का farm house कितना बड़ा है और उसमें क्या-क्या होता है। बहुत सारी चीज़ें जानेंगे Manisha Koirala जी के बारे में और वो farm house में मतलब कब कब आती हैं और farm house का जो मतलब कितने का farm house है, उनकी नेटवर्थ क्या है Manisha Koirala जी। बहुत सारी बातें इस वीडियो के माध्यम से ना आपको सिखाने वाला हूं और दिखाने वाला भी हूं मेरे प्यारे मित्रों। तो वीडियो अच्छी लग जाए तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब। तो बिना किसी देर के आइस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा क्योंकि डेली का डेली इसी तरह की नई नई वीडियो आपको मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों चलते हैं आगे और कमेंट बॉक्स में आप बता दीजिएगा किसका और आप घर देखना चाहते हैं, किसका farm house देखना चाहते हैं। कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं जरूर इस पर वीडियो लेकर आऊँगा। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ चलते हैं।
दोस्तों, ये जो आप बंगलो देख रहे हैं मनीषा जी का बंगलो है। बंगलो ना एक तरह से farm house है और आपको पता होगा कि कोई भी एक्टर है, एक्ट्रेस है, उसका Mumbai में एक घर नहीं है, कई घर होता है। तो उसी में से एक Manisha Koirala जी का farm house है। और Manisha Koirala जी से आप रूबरू होंगे जो नेपाली, हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम जैसे फिल्में कर चुकी हैं। और आपको पता होगा एक बिजनेसमैन जो थे सम्राट दहाल, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको पता होगा कि इन्होंने शादी की है 2010 में। जो मशहूर बिजनेसमैन सम्राट दहाल जो नेपाल से हैं और यहाँ पे दो साल बस इन लोगों का रिश्ता चल पाया, 2012 में तलाक हो गया। और आपको बता दें Manisha Koirala का जन्म 1970 में नेपाल में हुआ था, काठमांडू में। और आपको बता दें Manisha Koirala जी यहाँ पे farm house जो है ना, यहाँ पर अक्सर आया जाया करती हैं। और यहाँ पे ग्रीनरी वगैरह आप देख रहे हैं कितने अच्छे से सजो के, मतलब बिल्कुल हरियाली है, एक तरह से देखा जाए ना तो वन की तरह दिख रहा है। और काफ़ी अच्छा यहाँ पे लोकेशन है, यह Mumbai में पड़ता है और यहाँ पे अक्सर वो आया जाया करती हैं। और उनका farm house का नज़ारा फ्रंट डोर का देख सकते हैं, ग्रीनरी वगैरह। और यहाँ पे एक छोटा सा बंगलो है जहाँ पे वो रहा भी करती हैं और यहाँ पे बोर्ड वगैरह भी लगा है पूरा, जैसा आप देख पा रहे हैं। तो दोस्तों मनीषा जी का farm house बहुत ही अच्छा है और आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा उनका farm house आपको कैसा लगा। और आइए आपको बता दें दोस्तों और कुछ इनके बारे में। तो आपको बता दें दोस्तों कि Manisha Koirala का जन्म सोलह अगस्त 1970 को नेपाल के काठमांडू में हुआ। उनके पिता का नाम प्रकाश कोइराला और माँ का नाम सुषमा कोइराला था। इनके पिता नेपाली राजनीति में कैबिनेट मंत्री हैं। वह नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री विश्वेश्वर प्रसाद कोइराला की नतिन है। इनका एक भाई है सिद्धार्थ कोइराला, जो कि एक बॉलीवुड अभिनेता अभिनेता है। मनीषा जी की पढ़ाई की बात करें तो शुरुआती पढ़ाई वाराणसी के बसंत कन्या महाविद्यालय से हुई है। उसके बाद वह सेकेंडरी की पढ़ाई करने के लिए आर्मी स्कूल धौल कुआं नई दिल्ली चली गई। मनीषा बचपन से डॉक्टर बनने का पूरा सोच था, दूसरों की सेवा करनी चाहते थे, लेकिन मॉडलिंग ने उनके लिए एक फिल्मी दुनिया के द्वार खोल दिए। Manisha Koirala की शादी आपको जैसा मैंने बताया नेपाली बिजनेसमैन सम्राट दाहाल से 19 जून 2010 को हुई थी, लेकिन यह शादी ज़्यादा दिन नहीं टिक सकी और 2012 में इनकी जोड़ी को तलाक हो गई, तलाक ले ली है। साल 2012 में मनीषा ला लाइलाज बीमारी ओवरी कैंसर से पीड़ित हो गए। उन्होंने इसका इलाज मुंबई और यूएसए में कराया। उसके बाद वह इस खतरनाक बीमारी से जीत गए। करियर की बात करें तो मनीषा के फिल्म करियर का शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में सुभाष घई निर्देशित फिल्म सौदागर से हुई थी। फिल्म में उस समय दो लीजेंड कलाकार राजकुमार दिलीप कुमार एक साथ बड़े पर्दे पर दिखाई दिए थे। यह फिल्म उस साल की सबसे बड़ी ब्लास्टर हिट फिल्म साबित हुई थी। आ, पहली फिल्म ने कोइराला को रातों रात हिंदी सिनेमा की सुपरस्टार बना दिया था। Manisha Koirala एक गैर फिल्मी परिवार से थी, उसके बावजूद उन्होंने उस दौर में खुद को अभिनय से हिंदी सिनेमा में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्रियों में शुमार कर लिया था। साल उन्नीस सौ छियानवे में पा, पार्थो घोष निर्देशित फिल्म अग्नि साक्षी और निर्देशक संजय लीला भंसाली की फिल्म खामोशी ने मनीषा को इंडस्ट्री की टॉप लीडिंग हीरोइन बना दिया। आपको बता दें दोस्तों कि यहाँ पर साल 2003 में मनीषा काफ़ी लो बजट फिल्मों में नज़र आने लगी। इसी साल केंद्रित फिल्म एस्केप फ्रॉम तालिबान में नज़र आई थी। और आपको बता दें दोस्तों कि यहाँ पर प्रसिद्ध फिल्में इनकी है मुंबई एक्सप्रेस उन्नीस सौ बयालीस, लव स्टोरी, इंसानियत के देवत, यलगार, सौदागर, मिलन दुश्मनी, अनोखा अंदाज और यूं ही कभी, लाल बादशाह, कच्चे धागे, कारतूस, जय हिंद, लवारिस, मन, ताजमहल, कंपनी, जानी दुश्मन, लज्जा, चैंपियन, खौफी, बागी। इसमें से कौन सी मूवी आपकी फेवरेट है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आप कौन सी मूवी को ज़्यादा देखना पसंद करते हैं। वैसे मेरा प्रयास कैसा रहा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए अपडेट के साथ। बाय।